दादी की पोटली प्रोग्राम में आपका स्वागत है और आज मेरे साथ है नन्ही महरीन।
महरीन.
महरीन, तुम्हारा नाम तो बहुत सुंदर है। तुम्हें पता है तुम्हारे नाम का क्या मतलब है?
मून.
मून, चंद्रमा। जी हाँ दोस्तों, हर एक नाम का अपना एक मीनिंग होता है और हमें पता होना चाहिए कि हमारे नाम का कौन सा अर्थ है। अच्छा महरीन, दादी की पोटली खोली?
यस.
देखें आज इसमें से कौन सी चीज निकलती है।
यस.
चलो फिर खोलो। ये खुल गई दादी की पोटली।
निकला डॉग।
डॉग, अरे वाह दोस्तों, आज दादी की पोटली में से निकला है डॉग। तो मैं आपको सुनाऊंगी डॉग और कैट की कहानी, यानी कि कुत्ते और बिल्ली की कहानी। तो सुनोगे तुम?
यस.
ठीक है, तो चलो, एक बार की बात है कि एक जगह पर एक कुत्ता और एक बिल्ली रहते थे। अच्छा महरीन, ये बताओ कि कुत्ते और बिल्ली में से कौन किससे डरता है?
कैट.
कैट डरती है, बिल्कुल ठीक। आपको पता ही है सभी बच्चों कि जो बिल्ली है वो कुत्ते से डरती है। पता है क्यों? क्योंकि कुत्ता जो है ना, ये बिल्ली को मारकर खा जाता है। तो एक बार क्या हुआ, इस कुत्ते ने बिल्ली को पकड़ लिया। पता है फिर ये कुत्ता बिल्ली को क्या कहता?
क्या कहता?
पता है, ये कहता कि ए बिल्ली, मैं तुम्हें अब खा जाऊंगा, अब मैं तुम्हें छोड़ूंगा नहीं। तो बिल्ली बेचारी डर गई। उसने पता कुत्ते से क्या कहा?
क्या कहता?
उसने कहा, नहीं कुत्ते, मुझे मत मारो, मैं तुम्हारे लिए रोज खाना लेकर आया करूंगी, तुम आराम से बैठा करना, मैं सुबह शाम तुम्हारे लिए खाना लेकर आया करूंगी और खाने के बाद अगर कुछ भी बच गया तो मैं खा लिया करूंगी। तो फिर पता है कुत्ता क्या कहता?
क्या कहता?
कुत्ता कहता, ठीक है, फिर एक शर्त पर मैं तुम्हें छोड़ता हूं कि आज के बाद रोज तुम मेरी भूख का इंतजाम करोगी, तुम रोज सुबह और शाम मेरे लिए खाने के लिए कुछ लाया करोगी और मैं आराम से बैठकर खाया करूंगा। फिर उसके बाद पता है क्या हुआ?
क्या होया?
उसके बाद ये हुआ कि जो बिल्ली है वो हर रोज सुबह शाम इस कुत्ते के लिए खाना लेकर आने लगी और ये जो है ना डब डब करके रोज खाना खा जाता था और धीरे धीरे ये पता क्या हो गया?
वो मोटा हो गया।
हाँ बिल्कुल सही। जब हम आराम से बैठकर खाते रहेंगे, भागेंगे नहीं, कूदेंगे नहीं, कोई काम नहीं करेंगे तो हम मोटे हो जाते हैं। इसी तरह से ये जो कुत्ता है ना, ये बिल्ली चीजें लेकर आती थी, ये खाता रहता था और ये धीरे धीरे मोटा हो गया।
मोटा हो गया।
बिल्कुल सही। फिर एक दिन क्या हुआ, बिल्ली खाना नहीं लेकर आई।
अच्छा, फिर क्या होया?
जब बिल्ली खाना नहीं ना लेकर आई तो ये कुत्ता कहता, ए बिल्ली, अब मैं तुम्हें खाऊंगा।
अच्छा, क्या कुत्ता बिल्ली को खा गया?
नहीं खा गया, पता है क्यों? बिल्ली कहती, ए कुत्ते, तू तो खाकर मोटा हो गया है, अब तू मेरा पीछा नहीं कर सकता। मैं जब दौड़ूंगी ना, तू पीछे मेरे दौड़कर मुझे पकड़ नहीं सकता। फिर पता क्या हुआ?
क्या होया?
इसने बिल्ली पर झपट्टा मारा, बिल्ली भाग गई, बिल्ली आगे आगे, ये पीछे पीछे। ये बेचारा मोटा सा था, ये थोड़ी देर तक दौड़ा, उसके बाद थक गया और फिर आराम से बैठ गया और बिल्ली दूर दौड़कर चली गई, यानी कि बिल्ली बच गई। और ये बेचारा बिना कुछ खाए पिए भूखा वहां पर थका हुआ बैठा रहा और फिर इसको उस दिन खाने को कुछ भी नहीं मिला। पता है इससे फिर क्या शिक्षा मिलती है?
अपना काम खुद करना चाहिए।
बिल्कुल ठीक दोस्तों, इससे हमें यही शिक्षा मिलती है कि हमें अपना काम खुद करना चाहिए। असल में क्या है कि जो कुत्ता है रोज़ दौड़ता है, अपने खाने का इंतज़ाम करता है, लेकिन जब बिल्ली इसको कहती है कि मैं तुम्हारे लिए खाना लेकर आया करूंगी, तो ये आराम से बैठा रहा, इसने कोई भी काम नहीं किया, ये मोटा हो गया, ना इससे दौड़ा गया और उसके बाद इसको खाना भी नहीं मिला। इसलिए हमें अपना काम खुद करना चाहिए, हमें किसी को भी अपना काम करने को नहीं कहना चाहिए।
करना है।
जैसे हम आराम से बेड पर बैठ के हम कहते हैं ना, मम्मी पानी ला दो, मम्मी हमें खाना दे दो, मम्मी ये मेरी पेंसिल पकड़ा दो, मम्मी ये मेरी कॉपी पकड़ा दो, हम ये बोलते हैं ना, है ना, बोलते हैं ना हम।
यस।
अक्सर ही हम क्या करते हैं, हम अपने घरों पर बैठ जाते हैं और दूसरों को हम कहते हैं मेरी ये चीज़ ला दो, मेरी ये चीज़ ला दो, हमें बैठे रहते हैं। तो ये गलत बात है, हमें अपना काम खुद करना चाहिए।
खुद करना है।
अगर हमें प्यास लगी है तो हमें अपने मम्मी पापा भाई बहन से नहीं, हमें खुद जाकर पानी पीना चाहिए। हमें जो भी हमारा काम होता है हमें किसी दूसरे से नहीं करवाना चाहिए, हमें अपने सारे काम खुद करने चाहिए। ठीक है महरीन? तो अच्छा ये बताओ, अब तुम अपने सारे काम खुद किया करोगी, है ना?
यस।
जब पानी पी प्यास लगे तो खुद किचन में जाके पानी पिया करोगी?
हाँ।
अगर कोई चीज चाहिए तो खुद उठाया करोगी?
यस।
बिल्कुल सही, ऐसे ही अच्छे बच्चे होते हैं जो अपना काम खुद करते हैं। तो इसलिए दोस्तों, आपने अपना काम खुद करना है, किसी और से नहीं करवाना। और कई बार पता क्या हुआ है कि जो छोटे-छोटे बच्चे हैं ना, वो अपना होमवर्क भी किसी दूसरे से करवा लेते हैं। कभी वो अपने मम्मी पापा को कह देते हैं, कभी अपने दोस्तों को कह देते हैं। ये बहुत गलत बात है, अपना काम खुद करना चाहिए, है ना महरीन? अपना सारा होमवर्क खुद करना चाहिए ना?
यस।
नहीं तो हमारी हालत ये कुत्ते जैसी हो जाएगी, हम बैठकर मोटे हो जाएंगे, उसके बाद जब हमें ज़रूरत होगी तो हम अपना काम कर नहीं पाएंगे। तो इसलिए दोस्तों हमेशा ये कोशिश करो कि हम अपना काम खुद करें। ठीक है महरीन, कैसी लगी कहानी?
यस। अच्छी लगी।
अच्छी लगी? तो फिर ये हम इसमें डाल लें, चलो डालो इसको हम, क्योंकि हम दादी की पोटली को बंद करेंगे, फिर हम अगली बार खोल लेंगे, फिर एक और कहानी निकलेगी।
Yes.
तो दोस्तों ये मैंने कर दी दादी की पोटली को बंद और मुझे बहुत अच्छा लगा आज महरीन हमारे साथ थी। अगर कोई भी बच्चा हमारे साथ आना चाहता है, हमारे पास बैठकर कहानी सुनना चाहता है, तो आप हमें इस नंबर पर जो नीचे दिया गया है उस पर हमें फ़ोन कर सकते हैं। तो सभी दोस्तों को अब हम कहते हैं बाय बाय। कर दो बाय बाय आप भी, bye Bye.
Bye bye.